Audio Jungle.
Hello and welcome to Hope Tushant Yadav. I hope you are doing great and I hope कि you are fit and fine also. So we are doing Indian Economy full course. We are on unit number 3, lecture number 3, India's tax structure. तो भारत का टैक्स स्ट्रक्चर समझेंगे आज, पूरा TAXATION SYSTEM समझेंगे आज, ठीक है। तो यूनिट नंबर 3 का लेक्चर नंबर 1 और लेक्चर नंबर 2 में हमने बहुत कुछ कवर कर लिया है। अगर आपने नहीं देखा तो उसको देखिए। हमने रेवेन्यू अकाउंट और capital account of the government देखे थे, बहुत इंपॉर्टेंट थे, और उसी में हमने बजट एस्टिमेट देखे थे 2021-22 के। तो ये सारा कुछ हमने किया था, जिसमें हमने पढ़ा था कि रेवेन्यू अकाउंट के दो पार्ट होते हैं, रेवेन्यू रिसीट की डेली बेसिस पे पैसा कैसे आएगा, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर की डेली बेसिस पे कैसे खर्च होगा, कहां कहां से कभी-कभी पैसा आएगा, कहां कहां पर कभी-कभी पैसा खर्च करेंगे, कैपिटल एक्सपेंडिचर। अगर रेवेन्यू रिसीट की बात करें, डेली बेसिस पे पैसा टैक्स से आ सकता है, नॉन टैक्स से आ सकता है, खर्चा डेवलपमेंटल वर्क पे हो सकता है, नॉन डेवलपमेंटल वर्क पे हो सकता है। कभी-कभी पैसा कहां से आएगा, लोन से, बोरोइंग करके हम पैसा लाएंगे, अपने गवर्नमेंट असेट को बेचकर पैसा लाएंगे, डिसइन्वेस्टमेंट करके पैसा लाएंगे, ठीक है। कभी-कभी खर्चा कहां पे करेंगे, नई रोड बनवा के, नया इंफ्रास्ट्रक्चर बनवा के खर्चा कर सकते हैं, स्टेट गवर्नमेंट को लोन दे के खर्चा कर सकते हैं। तो ये सारी चीजें हम पढ़ चुके हैं, ठीक है। तो मैं इसको रिपीट नहीं करूंगा, ये सारी चीजें हम पढ़ चुके हैं। अगर आपने यूनिट नंबर लेक्चर नंबर 1 और लेक्चर नंबर 2, UNIT 3 का लेक्चर नंबर 1 और लेक्चर नंबर 2 नहीं देखा है तो उसको जरूर देखिए, आपका पूरा बेस बनाने में हेल्प करेगा, ठीक है। तो हमने टाइप्स ऑफ फिस्कल पॉलिसी पढ़ी थी, टाइप्स ऑफ डेफिसिट पढ़े थे, ये सारा कुछ हम पढ़ चुके हैं। आज हम जो पढ़ेंगे वो बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है, इंडिया का पूरा टैक्स स्ट्रक्चर, कि DIRECT TAX क्या होता है, INDIRECT TAX क्या होता है, प्रोग्रेसिव टैक्स क्या होता है, रिग्रेसिव टैक्स क्या होता है, स्पेसिफिक टैक्स क्या होता है, एड वोलेरम टैक्स क्या होता है, और DIRECT TAX में Income Tax क्या होता है, है ना, corporation tax क्या होता है, मैट minimum alternate tax क्या होता है, AMT alternate minimum tax क्या होता है, STT security transaction tax क्या होता है, CTT commodity transaction tax क्या होता है, आप थक जाएंगे, डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूशन टैक्स क्या होता है, कैपिटल गेन टैक्स क्या होता है, बायबैक टैक्स क्या होता है, टॉबिन टैक्स क्या होता है, गूगल टैक्स क्या होता है, टैक्स टीडीएस क्या होता है, टैक्स डिडक्शन एट सोर्स क्या होता है, टैक्स कलेक्शन एट सोर्स क्या होता है, सेस क्या होता है, सरचार्ज क्या होता है, ये सारी चीजें हम कवर कर लेंगे कॉम्प्रिहेंसिव। सो आज हम DIRECT TAX पे बहुत फोकस करेंगे और उससे पहले हम पढ़ेंगे एडम स्मिथ का कैनन ऑफ TAXATION, ठीक है, और फिर क्लासिफिकेशन ऑफ taxes पढ़ेंगे और उसके बाद DIRECT TAXES को हम पूरा टच करेंगे। और अगली क्लास में हम INDIRECT TAX पढ़ेंगे और अगली क्लास में हम पढ़ेंगे कि टैक्स इलास्टिसिटी क्या होती है, टैक्स बॉयंसी क्या होती है। तो ये सारे कॉन्सेप्ट पर भी हम नजर डालेंगे, ठीक है। तो ऐसा हम पूरा कवर कर लेंगे, तो आपका कुछ भी नहीं छूटेगा। दैट्स माय प्रॉमिस कि जो भी मैं पढ़ा रहा हूं आपको सब कुछ समझ में आएगा और आपको कुछ छूटेगा नहीं, ठीक है। तो थोड़ा सा भरोसा, थोड़ा सा ट्रस्ट मुझ पर रखिए। आइए शुरुआत करते हैं एडम स्मिथ के कैनन ऑफ TAXATION से। बहुत ही बेहतरीन father of economics Adam Smith, इन्होंने एक बुक लिखी है वेल्थ ऑफ नेशन, इनके कैनन ऑफ TAXATION को समझते हैं।
These are Adam Smith four canon of taxation, canon of equality, certainty, convenience and economy. तो ये सिद्धांत है चार TAXATION के। आइए देखते हैं वन बाय वन करके ये क्या-क्या कहता है ये सिद्धांत, और बहुत इंपॉर्टेंट भी है तो याद रखिएगा UPSC इस पर भी, इस पर बेस्ड भी सवाल पूछ सकता है। तो इनको समझिए कि TAXATION, अगर किसी पर टैक्स लगा रहे हैं तो किन किन चीजों का ख्याल रखना चाहिए। फादर ऑफ इकोनॉमिक्स समझा रहे हैं भाई, समझना बहुत जरूरी है। TAXATION of equality, TAXATION of equality ये कहता है कि इक्वल प्रोपोर्शनेट टैक्स लगना चाहिए इनकम पर, यानी गरीब पर कम टैक्स लगना चाहिए और अमीर पर ज्यादा टैक्स लगना चाहिए। अगर हमने गरीब से भी पचास रुपए ले लिए उसकी सौ रुपए की इनकम पर, और एक अमीर है उसकी दस हजार रुपए की इनकम पे भी हमने उससे पचास रुपए टैक्स लिया, तो हमने गरीब का ज्यादा प्रोपोर्शन हमने ले लिया, ज्यादा परसेंटेज ऑफ इनकम में टैक्स ले लिया। तो इक्वालिटी का प्रिंसिपल ये कहता है कि गरीब पर कम टैक्स अप्लाई करना है और अमीर पर ज्यादा टैक्स अप्लाई करना है। तो आप जब हमारे इनकम स्लैब्स देखेंगे तो गरीब पर पांच परसेंट टैक्स, दस परसेंट टैक्स ऐसे, और अमीर बहुत ज्यादा है तो उस पर बीस परसेंट टैक्स, थर्टी परसेंट टैक्स ऐसे टैक्स लगता है। कैनन ऑफ इक्वालिटी, इक्वालिटी का मतलब यहां पर यह नहीं है कि सब पर बराबर टैक्स लगेगा, सब पर प्रोपोर्शनेट टैक्स लगेगा, गरीब पर कम अमीर पर ज्यादा लगेगा। ठीक है, समझ में आया? पहला सिद्धांत समझ में आया, कैनन ऑफ इक्वालिटी। दूसरा कैनन ऑफ सर्टेनिटी, यानी सर्टेन होना चाहिए। Tax should be definite and told in advance, कि कितना लगेगा टैक्स, दस परसेंट है कि पंद्रह परसेंट है, ये पहले से बताइए, कितना लगेगा, कब जमा करना है, तो ये सारी चीजें डेफिनेट होनी चाहिए, लिखी होनी चाहिए, पता होना चाहिए पहले से एडवांस में। ये नहीं कि राम मंदिर बनाना है तो गवर्नमेंट ने ज्यादा टैक्स लगा दिया कि आज इस बार आप दस परसेंट ज्यादा टैक्स देंगे क्योंकि राम मंदिर बन रहा है, ऐसा नहीं होगा। Tax, taxation certainty, canon of certainty सिद्धांत क्या कहता है कि सर्टेन होना चाहिए, डेफिनेट होना चाहिए, पहले से पता होना चाहिए हमें। ठीक है, इक्वालिटी मतलब गरीब पर कम अमीर पे ज्यादा, सर्टेनिटी मतलब सर्टेन होना चाहिए, डेफिनेट होना चाहिए, दस परसेंट है कि पांच परसेंट है, एडवांस में पता होना चाहिए, अचानक से नहीं बताइए आप। ठीक है, तीसरा कैनन ऑफ कन्वीनियंस, भाई कन्वीनियंट होना चाहिए पे करने वाले को भी टैक्स पे करना। ऐसा नहीं उससे लंबे लंबे फॉर्म भरवा रहे हैं आप, उसको लंबी लंबी लाइन में खड़ा कर रहे हो, वो पचास किलोमीटर साइकिल चला के आ रहा है आपका टैक्स देने, वो टैक्स देने ही नहीं आएगा। कन्वीनियंट होना चाहिए टैक्स देना। आप अगर किसी से टैक्स लेना चाहते हैं तो टैक्स लेना उसके लिए उसको देना कन्वीनियंट होना चाहिए। ठीक है, तो कैनन ऑफ कन्वीनियंस कि आप टैक्स दें, ये कन्वीनियंट बनाना चाहिए। ठीक है, और चौथा कैनन ये कहते हैं कैनन ऑफ इकोनॉमी।
कैनन ऑफ इकोनॉमी का मतलब ये है कि सौ रुपए का टैक्स लेने के लिए निन्यानवे रुपए का एक्सपेंडिचर नहीं करना चाहिए। यानी निन्यानवे रुपए का एक्सपेंडिचर करने का मतलब ये है कि सौ रुपए का आपको टैक्स लोगों से लेना है, उसके लिए हमने इतने ढेर सारे एम्प्लॉय वर्कफोर्स को हायर किया जिसकी सैलरी देने में निन्यानवे रुपए चले जा रहे हैं, पूरा उनका ट्रांसपोर्टेशन, पेट्रोल का खर्चा देना, डीजल का खर्चा देना कि वो कर वसूली करने जा रहे हैं। तो ऐसा ना हो कि सौ रुपए का टैक्स वसूलने के लिए निन्यानवे रुपए देना पड़े, ये इकोनॉमिक नहीं है, ठीक है, तो ये सही चीज नहीं है। तो टैक्स को कैनन ऑफ इकोनॉमी का भी प्रिंसिपल फॉलो करना चाहिए। तो ये चार सिद्धांत दिए Adam Smith father of economics ने कि कैनन ऑफ इक्वालिटी, गरीब पर कम अमीर पे ज्यादा, सर्टेनिटी की डेफिनेट होना चाहिए, कितना लगना है, कब लगना है, कब देना है, ऐसा अचानक से मत लगाइएगा। कन्वीनियंस होना चाहिए, लंबे लंबे फॉर्म्स नहीं होना चाहिए। तो अब सरकार क्या कर रही है कि जैसे हमारा एड्रेस ना अमेजन पे अगर आप देखें तो एड्रेस ऑटोमेटिक फिल हो जाता है, तो कुछ चीजें ऐसी होनी चाहिए फॉर्म में, डिजिटल फॉर्म में, कि वो ऑटोमेटिक ही फिल हो जाए, तो कम हमें कन्वीनियंट हो जाए कि यार बस ये, ये चीजें भरनी है जो हमें भरनी है, नाम वाम ऑटोमेटिक फिल हो जाए, ठीक है। तो कन्वीनियंट बनाने की कोशिश करना जरूरी है। तो अगर किसी का टैक्स कंप्लायंस बढ़ाना है, यानी वो टैक्स आपको दे ये बढ़ाना है, तो टैक्स को कन्वीनियंट बनाना पड़ेगा और इकोनॉमिक होना चाहिए टैक्स, ये नहीं कि टैक्स वसूलने के लिए बहुत ढेर सारा एक्सपेंडिचर करना पड़े। These are four canon of taxation by Adam Smith. समझ आया आपको? आया? ठीक है, आगे बढ़ें, आगे चलते हैं क्लासिफिकेशन ऑफ टैक्सेस पर। अब यहां पर क्लासिफिकेशन ऑफ टैक्सेस से दो चीजें समझना जरूरी है। उससे पहले एक है इंसिडेंस ऑफ टैक्स, एक है impact of tax. Incidence of tax का मतलब यह है कि उस पॉइंट पर जिस पॉइंट से गवर्नमेंट ने टैक्स कलेक्ट किया है उसे बोलते हैं incidence of tax. Impact of tax का मतलब यह है कि आपने जिस पॉइंट से कलेक्ट किया वो तो ठीक है, लेकिन किस पॉइंट पर बर्डन, उस टैक्स का बर्डन फील हो रहा है एक्चुअली, उस पॉइंट पर भी फील हो सकता है जिस पॉइंट पर गवर्नमेंट टैक्स ले रही है, और कहीं और भी वो बर्डन फील हो सकता है। मैं समझाऊंगा एग्जांपल, जैसे कि एग्जांपल आप लें अगर, तो आजकल के बाबू सोने जो होते हैं, तो अगर किसी लड़की के बॉयफ्रेंड को किसी और ने पीट दिया है तो पीटा बॉयफ्रेंड को है, लेकिन दर्द लड़की को होगा, तो उसके दिल में दर्द होगा कि मुझे बहुत दुख हो रहा है, मुझे दर्द हो रहा है। तो पीटा उसको गया है उसके बॉयफ्रेंड को, तो इंसिडेंस किस पे हुआ है, वो लाठी इंसिडेंस हुआ है उसके बॉयफ्रेंड पे, पर इंपैक्ट किस पे पड़ रहा है, इंपैक्ट पड़ रहा है उसकी गर्लफ्रेंड पे। ऐसे समझिए अभी। और एक कंडीशन और हो सकती है कि ब्रेकअप हो गया दोनों के बीच में, लड़की ने लड़के को छोड़ दिया, तो लड़के को छोड़ दिया तो किसको छोड़ा, इंसिडेंस किस पे हुआ, लड़के पर, और फील भी किसे हो रहा है, लड़के को। समझिए इस चीज को। तो इंसिडेंस और इंपैक्ट एक पॉइंट पर भी हो सकता है, इंसिडेंस एंड इंपैक्ट दो अलग-अलग पॉइंट पे भी हो सकते हैं। समझिए इस चीज को। जैसे आप समझिए Income Tax, अब इकोनॉमी की भाषा में समझते हैं, अभी तो ऐसे समझ लिया, इकोनॉमी की भाषा में समझें तो Income Tax क्या है? आपके पास इनकम आई और गवर्नमेंट ने आपसे टैक्स ले लिया, तो इंसिडेंस ऑफ टैक्स कहां से गवर्नमेंट ने वसूला टैक्स? आपसे वसूला। और फील किसको हो रहा है ये टैक्स का बर्डन? आपको फील हो रहा है। तो इंसिडेंस एंड इंपैक्ट दोनों आपसे हो रहा है, उसे बोलते हैं Income Tax. लेकिन अगर गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स आप देखें, जैसे कि आप बिस्किट लेने गए और बिस्किट में अगर 18% जीएसटी है और 100 रुपए का बिस-, बिस्किट है, उसमें 18 रुपए आपको टैक्स देना पड़ा। टैक्स तो गवर्नमेंट किससे वसूल रही है? वो जो दुकान वाला आपको दे रहा है, क्या दे रहा है? दुकान वाला आपको बिस्किट दे रहा है, उससे टैक्स वसूलेगी गवर्नमेंट। तो टैक्स कहां से लेगी, कलेक्ट कहां, कहां से करेगी गवर्नमेंट? वो दुकान वाले से। लेकिन एक्चुअल में पे कौन कर रहा है वो 18 रुपए? आप पे कर रहे हैं। तो जैसे सीजीएसटी आपके बिल में लिख के देते हैं ना, सीजीएसटी एसजीएसटी करके आपको पूरा जोड़ के देते हैं, पे वो लोग करेंगे। तो आप किसी रेस्टोरेंट में गए, आपको फूड बिल के साथ ये सब लिख के देंगे कि सीजीएसटी इतना है, एसजीएसटी इतना है, तो आपका ये टैक्स का रूप में इतना पैसा हुआ और टोटल इतना पैसा हुआ। वो जो आपको टैक्स लिख के दिया है ना, पे वही करेंगे, है ना, गवर्नमेंट को। तो गवर्नमेंट वहां से कलेक्ट करेगी, लेकिन एक्चुअल में पे किसने किया, उसका जो बर्डन है वो फील किसको हुआ? वो आपको हुआ, क्योंकि वो आपके बिल में जोड़कर आपसे ही तो ले रहे हैं। इसे बोलते हैं इनडायरेक्ट टैक्स। तो ये हम समझेंगे। तो यहां पर समझिए, इंसिडेंस का मतलब यह है कि जहां से गवर्नमेंट कलेक्ट करती है, और इंपैक्ट का मतलब यह है कि उसका बर्डन जहां पर फील होता है। ठीक है, इतना समझ में आया। आइए क्लासिफिकेशन ऑफ टैक्सेस की तरफ चलते हैं। अब मैंने टैक्सेस को ऐसे क्लासीफाई किया है, एक तरफ पर direct tax, indirect tax, दूसरी जगह पर progressive tax, regressive tax and तीसरी जगह पर specific and ad valorem tax. एक एक करके इन सबको समझेंगे। आइए शुरुआत करते हैं direct tax से। फिर हम direct tax के अंदर जितने भी टैक्सेस हैं उन सब के अंदर घुस घुस कर आज पूरा पढ़ेंगे। ठीक है, direct tax क्या है? जहां पर इंसिडेंस और इंपैक्ट एक ही पॉइंट पर हो, यानी वो ब्रेकअप वाली बात कि आपसे आपको लड़की छोड़कर चली गई तो दर्द भी आपको हो रहा है और फील भी आपको हो रहा है, यानी इंसिडेंस भी आप पर है और इंपैक्ट भी आप पर है। Direct tax का मतलब यह है, tax whose burden is borne by the same person on whose it is levied, उसको ही झेलना पड़ता है जिस पर लगाया गया है, यानी बर्डन ऑफ टैक्स उसको ही फील होता है जिस पर वो टैक्स इंसिडेंस होता है। तो अगर वो दोनों पॉइंट इंसिडेंस और इंपैक्ट वाले सेम हैं, इसका मतलब ये हुआ कि वो direct tax है। क्या है सर? Direct tax है। अगर वो दोनों पॉइंट डिफरेंट है तो वो कैसा टैक्स है? Indirect tax है। समझ में आया इस चीज को, समझा आपने? ये थोड़ा सा ब्लर हो गया था, माफ कीजिएगा। तो direct tax का क्या मतलब है? इंसिडेंस एंड इंपैक्ट एक ही पॉइंट पर है, यानी जैसे कि Income Tax, corporation tax, मैंने एग्जांपल आपको दिए। और indirect tax क्या है कि जिसका इंसिडेंस और इंपैक्ट अलग-अलग हो। वो बिस्किट वाला जो मैंने आपको एग्जांपल दिया कि 100 रुपए का आपने बिस्किट खरीदा, 18 रुपए का जीएसटी पे किया, या रेस्टोरेंट वाली बात अगर आपको याद हो तो लगाया गया था किसके ऊपर? पे कलेक्ट कहां से करेगी गवर्नमेंट? कलेक्ट करेगी उस रेस्टोरेंट वाले से, लेकिन पे एक्चुअली कौन कर रहा है? पे आप कर रहे हैं।
तो इंसिडेंस उस पर है, इंपैक्ट आपको फील हो रहा है, भाई पैसे आपकी जेब से जा रहे हैं। इसे कहते हैं indirect tax. Indirect tax is imposed on someone but paid by someone else. जैसे कि custom duty, excise duty, service tax, GST जिसे हम बोलते हैं, ये सारी चीजें हम देखेंगे। और एक्साइज कस्टम ड्यूटी में भी बेसिक कस्टम ड्यूटी क्या होती है, एंटी डंपिंग ड्यूटी क्या होती है, काउंटर वेलिंग ड्यूटी क्या होती है, ये सारा कुछ पढ़ेंगे जब हम इनडायरेक्ट टैक्स के अंदर पूरी तरह से घुसेंगे। अभी हम क्लासीफाई कर रहे हैं तो ऊपर से स्ट्रक्चर बता रहा हूं मैं आपको, लिख रहे हैं आप लोग साथ में। तो direct tax, indirect tax, direct tax में Income Tax, corporation tax और भी टैक्स हैं, एसटीटी, सीटीटी, मैं सबको समझाऊंगा। अभी एग्जांपल के लिए दो लिखे हैं। और इनडायरेक्ट टैक्स में custom duty, excise duty, GST, ये सारा कुछ है। दूसरी तरह से हम टैक्सेस को क्लासीफाई कर सकते हैं प्रोग्रेसिव टैक्स और रिग्रेसिव टैक्स। ये प्रोग्रेसिव टैक्स और रिग्रेसिव टैक्स क्या होता है, इसको एक एग्जांपल से समझते हैं। देखिए, तो मैंने सौ रुपए का बिस्किट लिया था जिसमें अठारह रुपए का मैंने जीएसटी पे किया था। मैं इसको लिखता हूं, हंड्रेड रुपीज का बिस्किट लिया और अठारह परसेंट के हिसाब से अठारह रुपए का मैंने जीएसटी भरा, ठीक है। मेरी इनकम, मैं गरीब आदमी हूं और मेरी इनकम है हजार रुपए, और मैं बिस्किट लेने गया तो मैंने अठारह रुपए पे किए जीएसटी, ठीक है। और मेरे साथ अंबानी जी रहते हैं और अंबानी जी की इनकम है एक करोड़ रुपए, और उन्होंने बिस्किट खरीदा तो भी उनको अठारह रुपए जीएसटी के रूप में पे करना पड़ा। यानी इनकम आपकी कितनी भी हो, जीएसटी जितना लग रहा है बिस्किट पर अठारह रुपए, एक गरीब आदमी को भी अठारह रुपए पे करने पड़ रहे हैं और एक अमीर आदमी को भी अठारह रुपए पे करने पड़ रहे हैं। यानी मुझे हजार, हजार रुपए में अठारह रुपए पे करना पड़ रहा है, यानी हजार रुपए का ज्यादा परसेंटेज मुझे अठारह रुपए का पे करना पड़ रहा है एज कंपेयर टू एक करोड़ का जो अठारह परसेंट होगा वो बहुत छोटा होगा। एक करोड़ का जो अठारह रुपए निकालेंगे आप, बहुत छोटा परसेंटेज होगा। तो एक अमीर आदमी को अपना बहुत ही छोटा परसेंटेज उसको पे करना पड़ रहा है। तो गरीब को ज्यादा टैक्स पे करना पड़ रहा है और अमीर को कम टैक्स पे करना पड़ रहा है। कैनन ऑफ इक्वलिटी फॉलो नहीं हो रहा है। इसका मतलब ये कैसा टैक्स है? This is regressive tax. कैसा टैक्स है? रिग्रेसिव, क्योंकि दोनों पे अठारह रुपए लगा लेकिन गरीब को वो अठारह रुपए ज्यादा महसूस हो रहे हैं। क्यों? क्योंकि उनके इसकी, इसकी इनकम एक हजार रुपए है और मुकेश अंबानी को तो फील ही नहीं होगा अठारह रुपए। ऐसे टैक्स को बोलते हैं, जैसे कि जीएसटी एग्जांपल है, जीएसटी एग्जांपल वही समझा रहा हूं जो एकदम प्रैक्टिकल है। तो जीएसटी कैसा है? रिग्रेसिव टैक्स है। लेकिन किसी दिन ऐसा हो जाए, किसी दिन ऐसा हो जाए जैसे कि Income Tax. अब Income Tax में आप स्लैब देखेंगे, अभी हम Income Tax का पूरा स्लैब देखेंगे, उसमें क्या है, गरीब पर पांच परसेंट, बीस तीस परसेंट लगेगा जिसकी इनकम ज्यादा होगी, ट्वेंटी टू थर्टी परसेंट लगेगी जिसकी इनकम ज्यादा होगी। और किसकी इनकम ज्यादा होगी? अमीर आदमी की, तो उसको तीस परसेंट टैक्स देना पड़ रहा है। तो गरीब को कम टैक्स देना पड़ रहा है, वो कम स्लैब में आएगा तो उसको कम टैक्स देना पड़ेगा, अमीर को ज्यादा टैक्स देना पड़ेगा। इसका मतलब TAXATION कैसा है?
प्रोग्रेसिव है, फॉलो कर रहा है भाई कैनन ऑफ इक्वालिटी को, इसे बोलते हैं प्रोग्रेसिव टैक्स। जैसे कि अगर हम Income Tax की बात, बात करें तो जो हमारा ओल्ड Income Tax था, 0 से 2.5 लाख में कोई भी टैक्स नहीं लगता था हमको, तो 0 टू 2.5 लाख कोई भी टैक्स नहीं देना पड़ता। 2.5 लाख से 5 लाख के बीच में जितनी भी इनकम है उस पर 5% टैक्स देना पड़ता है। उसके बाद 5 से 10 लाख की जो बीच की इनकम है उस पर 10% टैक्स देना पड़ता था, और 10 लाख से जो ऊपर है उस पर 20% टैक्स देना पड़ रहा है। ऐसा भी समझ लीजिए। तो इसका मतलब क्या है कि 0 से 2.5 लाख तक कुछ भी टैक्स नहीं है। अगर गरीब की इनकम पूरी सालाना क्या है, अगर 1.5 लाख रुपए है तो उसको कोई भी टैक्स देना नहीं पड़ रहा है। लेकिन अगर अमीर की इनकम 12 लाख रुपए है तो उसको ज्यादा टैक्स भरना पड़ेगा। इस 2.5 लाख पे 5% भरना पड़ेगा, इस 2.5 लाख, इस 5 लाख पे 10% भरना पड़ेगा, और इसके ऊपर जितनी है उस पे 20% टैक्स भरना पड़ेगा। कहने का मतलब, अगर कैलकुलेशन आपको समझ नहीं आ रही तो अभी हम कैलकुलेशन आगे भी करेंगे। कहने का मतलब यह है कि गरीब पर कम टैक्स लग रहा है और अमीर पर ज्यादा टैक्स लग रहा है। प्रोग्रेसिव TAXATION SYSTEM समझ आई? रिग्रेसिव का मतलब समझ में आया और, और प्रोग्रेसिव का मतलब समझ में आया? मैं इसको रब कर देता हूं। तो इसको करने से फायदा क्या है? Income Tax बढ़ेगा अमीर पर तो वो टैक्स ज्यादा पे करेगा, और अगर इनकम कम है तो Income Tax कम भरना पड़ेगा। तो अगर गरीब आदमी की इनकम कम है तो उसको टैक्स कम भरना पड़ेगा, तो उसके पास ज्यादा पैसा बचेगा क्या करने के लिए, खर्चा करने के लिए। तो वो खर्चा ज्यादा करेगा, कंजम्पशन ज्यादा करेगा। और जीडीपी का अगर आपको फॉर्मूला पता हो, C plus I plus G plus net export था। इसमें सी क्या था? कंजम्पशन बाय हाउस होल्ड, जो कंज्यूम कर रहे थे हाउस होल्ड। देखिए ये सब मैं पढ़ा चुका हूँ, जीडीपी एंड रिलेटेड कॉन्सेप्ट वाले आप लेक्चर्स में जाएंगे तो ये सब कुछ कवर है। तो अब एकदम ऐसा मत सोचिए कि एकदम आउट ऑफ द बॉक्स जा रहा है। तो कंजम्पशन बढ़ेगा, कैसे बढ़ेगा? आपने गरीब से कम आपने टैक्स लिया तो उसके पास ज्यादा अमाउंट बचा खर्च करने के लिए, कंज्यूम करने के लिए, वो ज्यादा डिमांड करेगा economy में। Economy में ज्यादा डिमांड करेगा तो मनी सप्लाई लगातार चलती रहेगी, economy में इन्फ्लेशन रहेगा, economy बूम में रहेगी, इकोनॉमिक ग्रोथ रहेगी, ये सारी चीजें। तो ऑब्जेक्टिव क्या है? ऑब्जेक्टिव एक ही है इकोनॉमिक ग्रोथ, और दूसरा ऑब्जेक्टिव ये है कि इनइक्वालिटी को रिड्यूस करना। हम अमीर से ज्यादा टैक्स लेंगे और गरीब से कम टैक्स लेंगे तो उनके दोनों के बीच में जो इनकम इनइक्वालिटी है वो रिड्यूस होगी। समझिए इस चीज को, ठीक है। तो आज ये कुछ ब्लर सा हो रहा है, माफ कीजिएगा उसके लिए। दूसरी चीज रिग्रेसिव टैक्स। रिग्रेसिव टैक्स मैंने बता दिया, indirect tax like GST, excise duty is levied on all product service without any differentiation. तो गरीब और अमीर को डिफरेंशिएट नहीं करता, इसीलिए रिग्रेसिव इन नेचर है। ठीक है, इतना क्लियर है, इतना सबको समझ में आ रहा है, बहुत अच्छा। तीसरा चलते हैं specific and ad valorem tax. ये क्या होता है? स्पेसिफिक टैक्स क्या होता है और एड वोलेरम टैक्स क्या होता है? स्पेसिफिक टैक्स का मतलब ये है दोस्तों कि आपने अगर सिगरेट खरीदी, वैसे आप खरीदिएगा नहीं, <laughs> ये smoking is not good for health, लेकिन अगर आप सिगरेट खरीदते हैं या पीते हैं तो आपको एक चीज पता होगी कि सिगरेट जितनी लंबी हो उस पर टैक्स उतना ज्यादा होता है। यानी सिगरेट की अगर आप देखें तो अगर टैक्स जितना जितना ज़्यादा सिगरेट की लंबाई ज़्यादा है तो उसकी एक लेंथ पर टैक्स लगता है, तो उसकी वैल्यू उतनी ज़्यादा होती है। तो अगर बड़ी सिगरेट, बड़ी गोल्ड फ्लेक ले रहे हैं तो आप ज़्यादा पैसा लगेगा, छोटी गोल्ड फ्लेक ले रहे हैं तो कम पैसा लगेगा। मुझे पता नहीं है, ठीक है, ऐसा मत सोचिएगा कि मैं लेता हूँ, बस मुझे नाम पता है क्योंकि मैंने सर्च किया आप लोगों के एग्जाम्पल के लिए। तो बड़ी गोल्ड फ्लेक लेंगे तो उसकी लेंथ पर, लेंथ के हिसाब से टैक्स लग रहा है। यानी किसी भी किसी भी गुड्स के या सर्विसेज के किसी पर्टिकुलर स्पेसिफिक एट्रीब्यूट पर लगना टैक्स। यानी जैसे कि मैंने आपको बताया सिगरेट की लेंथ पर लग रहा है, तो सिगरेट की वैल्यू पे नहीं लग रहा है कि सिगरेट कितने रुपए की है तो उसका 18% दीजिए, उसकी लंबाई कितनी है उस पर आप टैक्स दीजिए, जितनी ज्यादा लंबाई उतना ज्यादा टैक्स। तो कमोडिटी की किसी स्पेसिफिक एट्रीब्यूट पे लगता है, यानी साइज पे लग सकता है, लेंथ पे लग सकता है, क्वांटम पे। क्वांटम का मतलब ये हुआ कि मैंने 10 सिगरेट खरीदी, अब वो कितने भी रुपए की हो, वो 400 की हो, 4000 की हो, 10 सिगरेट खरीदूंगा तो मुझे 500 रुपए टैक्स देना ही पड़ेगा। नंबर ऑफ सिगरेट्स, यानी किसी क्वांटम पे, क्वांटम मतलब कि कितने खरीद रहे हैं हम, उस पर कितना टैक्स लगेगा। तो किसी स्पेसिफिक एट्रीब्यूट पे कि साइज कितना बड़ा है, लेंथ कितना है, या क्वांटम कितने ज्यादा खरीद रहे हैं हम, उस पर टैक्स लग सकता है। इस तरह के टैक्सेस को बोलते हैं स्पेसिफिक टैक्स। अरे नाम में ही है स्पेसिफिक, मतलब किसी स्पेसिफिक एट्रीब्यूट पे टैक्स लगाएंगे। और दूसरी साइड है एड वोलेरम टैक्स, कोई लेंथ वेंथ का झंझट नहीं, कितनी टोटल वैल्यू है, यानी आपने बिस्किट खरीदा, ये सब कुछ खरीदा, उसकी टोटल कितनी वैल्यू है वो वैल्यू निकालिए और उस पर जितना टैक्स लगना है, लेट से 18% जीएसटी लगना है, वो 18% जीएसटी पे कीजिए। यानी पूरी कमोडिटी की वैल्यू पे लगेगा। किस पर लगेगा? वैल्यू पे। ऐसा नहीं है कि किसी स्पेसिफिक एट्रीब्यूट पे लग रहा हो। तो आपसे पूछेगा कि आपने पार्ले जी की बिस्किट 10 लिए, तो कोई बात नहीं, 10 बिस्किट लिए, अगर एक बिस्किट 5 रुपए का तो 50 रुपए हुए, 50% का 18% जीएसटी आप पे कर दीजिए। ऐसे तो अगर वैल्यू पे लगे, पूरी वैल्यू पे लगे तो उसे बोलते हैं एड वोलेरम टैक्स, किसी स्पेसिफिक एट्रीब्यूट पे लगे तो उसे बोलते हैं स्पेसिफिक टैक्स। तो ये है पूरा क्लासिफिकेशन टैक्सेस का। Direct tax मतलब इंसिडेंस और इंपैक्ट एक ही जगह पर फील हो रहा है। इनडायरेक्ट टैक्स दोनों अलग-अलग जगह पे फील हो रहा है, कहीं से और से कलेक्ट कर रहा है, किसी और पॉइंट से गवर्नमेंट कलेक्ट कर रहा है, पर किसी और जगह पर फील हो रहा है। प्रोग्रेसिव टैक्स यानी कि टैक्स जैसे जैसे इनकम आपकी बढ़ेगी, आपके पास आपको जो टैक्स पे करना है वो ज्यादा होगा। इनकम कम है तो टैक्स कम पे करना पड़ेगा, गरीब को कम अमीर को ज्यादा देना पड़ेगा। रिग्रेसिव टैक्स का मतलब है कि सबको समान टैक्स देना पड़ रहा है। तो जीएसटी अगर अठारह रुपए की देनी है, सौ रुपए पर 18% है, तो आपने सौ रुपए का कोई आइटम लिया उस पर अठारह रुपए जीएसटी देनी है, तो गरीब को भी उतनी देनी है, अमीर को भी उतनी देनी है। तो अमीर का कम परसेंटेज, जो इनकम का कम परसेंटेज एज टैक्स जा रहा है और गरीब का ज्यादा परसेंटेज एज टैक्स जा रहा है, that means it is regressive in nature.
स्पेसिफिक मतलब किसी एक एट्रीब्यूट पे टैक्स लगे, साइज पर, लेंथ पर, कमोडिटी के किसी एक एट्रीब्यूट पर, हो सकता है क्वांटम नंबर ऑफ कितनी क्वांटिटी आप ले जा रहे हैं तो उस क्वांटिटी पर टैक्स लगे। एड वोलरम का मतलब कि उसकी पूरी वैल्यू पे टैक्स लगेगा, जैसे कि क्रूड ऑयल, जैसे कि जीएसटी लगता है, है ना। तो ये एड वोलरम टैक्स। तो ये है क्लासिफिकेशन ऑफ taxes. तो आज हम पूरा कवर करेंगे direct taxes. तो direct taxes के अंदर Income Tax, corporation tax, इन सब चीजों को आज हम पूरा कवर करेंगे और अगले लेक्चर में हम देखेंगे इनडायरेक्ट taxes. ठीक है, यहां तक आपको समझ में आ रहा है। चलिए direct taxes की ओर बढ़ते हैं। तो direct tax में हम देखेंगे corporate tax क्या होता है, Income Tax क्या होता है, minimum alternate tax और ऑल्टरनेट Minimum Tax ये क्या होता है, एसटीटी क्या होता है, सीटीटी क्या होता है, फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन टैक्स क्या होता है, टॉबिन टैक्स क्या होता है, डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूशन टैक्स क्या होता है, कैपिटल गेन टैक्स क्या होता है, बायबैक टैक्स क्या होता है, गूगल टैक्स क्या होता है, और मिसलेनियस taxes में जैसे हम देखेंगे टीडीएस क्या होता है, टीसीएस क्या होता है। ठीक है, तो ये सारी चीजें हम देखेंगे। प्रिजम्पशन, प्रिजम्पटिव टैक्स क्या होता है, एडवांस टैक्स क्या होता है, ये सब कुछ पढ़ेंगे वन बाई वन करके, सब कुछ आज हम पढ़ेंगे। ठीक है, आपको लेक्चर में मजा आ रहा है कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए अगर आपको मजा आ रहा है तो। सब्सक्राइब कर लीजिएगा चैनल को, लाइक कर दीजिएगा वीडियो को अगर आपको अच्छी लग रही है। आइए पढ़ते हैं corporate tax. देखिए समझिए इस चीज को, पूरी इकोनॉमी में तीन चार लोग हो सकते हैं, जैसे कि कॉर्पोरेशंस कंपनीज हो सकती हैं, हाउस होल्ड्स हो सकते हैं, कोऑपरेटिव सोसाइटीज हो सकती हैं। तो मैंने आपको याद है सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम बताया था, जिसमें मैंने आपको बताया था फर्म्स हैं, हाउस होल्ड्स हैं, कैसे उनका लेन देन होता है, वो मैं आपको समझा चुका हूँ। उससे थोड़ा बहुत कनेक्शन है, ज़्यादा कनेक्शन नहीं है, ऐसा चिंता मत कीजिए, पर वो लेक्चर पढ़ा होना चाहिए। तो आप बेसिक से अगर आप पढ़ेंगे तो ही हम पूरा बिल्डिंग बना पाएंगे। तो बेस आप अपना क्लियर रखिएगा। अब कॉर्पोरेशन जो कंपनीज हो जाती हैं उन पे दो तरीके के taxes लग सकते हैं, corporate tax लगेगा या तो minimum alternate tax लगेगा। तो एक समय पे एक ही टैक्स भरना है, या तो corporate tax भरना है या तो minimum alternate tax भरना है। वो क्यों भरना है हम देखेंगे। तो कंपनीज हैं, या तो उनको corporate tax देना है या तो उनको minimum alternate tax देना है। अब corporate tax कंपनीज को देना है तो कंपनीज दो तरीके की हो सकती है इंडिया में। कैसे? इंडियन कंपनीज हो सकती हैं जो कंपनीज एक्ट 2013 के अंतर्गत जिनको रजिस्टर्ड किया गया है, या वो फॉरेन कंपनीज हो सकती हैं जो बाहर की कंपनीज हैं। फॉरेन कंपनीज का बहुत सिंपल है, उनको 40% जितना भी उनको प्रॉफिट हुआ उसका 40% उनको टैक्स भरना पड़ता है, उसके ऊपर सरचार्ज लगता है, उसके ऊपर सेस लगता है। तो ये सेस क्या होता है, सरचार्ज क्या होता है, इसको एक बार देख लेते हैं, क्योंकि ये हर जगह आपको अपीयर होगा। तो इसको एक बार समझ लेते हैं एक एग्जाम्पल से, अपने एग्जाम्पल से समझ लेते हैं एक। चलिए मान लीजिए, मैं यहाँ पर आपको एग्जाम्पल देता हूँ एक। मान लीजिए मेरी 9 लाख की एनुअल कमाई है, तो एनुअल इनकम मेरी कितनी है, 9 लाख की, ठीक है। क्योंकि मैं एक इंडिविजुअल हूं तो मैं सैलरीड एम्प्लॉयड आदमी हूं, मेरी सैलरी आती है और उससे मेरे को 9 लाख रुपए मिले पूरे साल में। 9 लाख रुपए में मैंने कुछ डिडक्शन किए। क्या डिडक्शन किए भाई? Income Tax एक्ट है 1961 का, जिसका एक 80C है, उसमें कुछ डिडक्शन लिखे हैं। जैसे कि मैंने लेट से कुछ रुपए एक्स रुपीज मैंने हेल्थ इंश्योरेंस ले रखा है अपना, ठीक है। मैंने कुछ प्रधानमंत्री कर्मयोगी योजना है, प्रधानमंत्री लघु व्यापारी योजना है, इन सब योजनाओं में मैंने अपना पैसा दे रखा है, ठीक है, यानी मैंने सेविंग कर रखी है। लेट से मैंने एलआईसी में अपना कुछ पैसा दे रखा है। एलआईसी में मैंने दो तरह के इंश्योरेंस होते हैं, एक हेल्थ इंश्योरेंस होता है, एक जनरल इंश्योरेंस होता है, एक लाइफ इंश्योरेंस होता है। यानी आपको मरने पे पैसा मिलता है, एक जनरल इंश्योरेंस में कुछ भी हो सकता है, हेल्थ पे किसी एक एस्पेक्ट पे पैसा हो सकता है। तो लाइफ इंश्योरेंस पे मैंने एलआईसी पे अपना पैसा लगा रखा है, मैंने लाइफ इंश्योरेंस खरीद रखा है। कुछ पेंशन की स्कीम्स मैंने खरीद रखी हैं, कुछ मैंने पेंशन की स्कीम स्कीम खरीद रखी है, तो जेड रुपीज मैंने वहां पर लगा रखा है। तो कुछ कहने का मतलब है कि 80C में Income Tax एक्ट 1961 के 80C में कुछ चीजें दी गई हुई कि अगर आपने यहां यहां पैसा इन्वेस्ट किया है, यहां यहां पर पैसा आपने अगर लगाया है, तो अपनी टोटल इनकम से जितनी आपके पास एनुअल टोटल इनकम है उसमें उस रुपए को आप माइनस कर लीजिएगा। लेट्स से ये पूरा आ रहा 4.5 लाख रुपीस, तो मैंने 4.5 लाख रुपीस इसमें माइनस कर लेने हैं, तो कितना बचा मेरे पास, 5.5 लाख रुपीस बचा क्या इनकम। तो अब मेरे पास 9 लाख में मैंने डिडक्शन 4.5 लाख का था तो मैंने उसको माइनस कर दिया, बचे मेरे पास 5.5 लाख रुपीस। अब मुझे केवल 5.5 लाख रुपीस पर टैक्स भरना होगा। समझ रहे हैं इस चीज को? यानी डिडक्शन के बाद, एग्जम्पशन के बाद जो पैसा बचता है जिस पर जिस पर आप टैक्स पे करोगे, उस पर टैक्स, जिस पर आप टैक्स पे करोगे उसको बोलोगे आप टैक्सेबल इनकम। क्या बोलोगे भाई? Taxable income. टैक्सेबल इनकम का मतलब वो इनकम जिस पे आप एक्चुअल टैक्स पे करोगे। तो आपकी टोटल कुछ इनकम होगी, उस पर आप कुछ एग्जम्पशन लोगे, डिडक्शन लोगे, उसके बाद जो आती है इनकम जिस पर एक्चुअल आप टैक्स कैलकुलेट करके पे करने वाले हो, उस इनकम को बोलते हैं टैक्सेबल इनकम। इतना समझ में आया? चलिए ठीक है। तो मान लीजिए मैंने टैक्सेबल इनकम मेरी कुछ थी और उस पर मैंने Income Tax कैलकुलेट किया, वो स्लैब वलैब करके मैंने सब कुछ कैलकुलेट किया। अभी हाइपोथेटिकली मैं मान लेता हूं कि मेरा Income Tax 100 रुपए आया। कितना रुपए आया? 100 रुपए Income Tax आया। इस 100 रुपए के ऊपर मुझे सरचार्ज देना होगा। सरचार्ज क्या है? टैक्स ऑन टैक्स। तो Income Tax निकल के आया, तो जो 100 रुपए टैक्स आया उस 100 रुपए के ऊपर भी टैक्स देना पड़ेगा। लेट से 10% वो टैक्स देना पड़ रहा है, तो मुझे 100 रुपए का 10% निकालेंगे तो कितना आएगा? 10 रुपीज आएगा।
तो Income Tax तो वो टैक्स है, क्योंकि मैंने अपनी टैक्सेबल इनकम से क्या निकाला, Income Tax निकाला, कैलकुलेट किया कि मुझे Income Tax कितना बनना है। अब वो टैक्स निकल के आया सौ रुपए। अब उस टैक्स पर भी एक टैक्स लगता है जिसे हम सरचार्ज बोलते हैं। तो सौ रुपए पे अगर दस परसेंट का सरचार्ज लग गया तो दस रुपए और देने पड़ेंगे। और उसके ऊपर भी भाई साहब सेस लगता है। सेस का मतलब होता है कि आपकी जो Income Tax है, सरचार्ज है, ये टोटल जितना आया, यानी इन दोनों टैक्स पे एक टैक्स और, यानी Income Tax पे तो दो टैक्स लग गए, Income Tax पे सरचार्ज भी लगेगा टैक्स ऑन टैक्स, और सेस भी लगेगा टैक्स ऑन टैक्स, और सरचार्ज जितना आया उस पर भी सेस लगेगा टैक्स ऑन टैक्स। समझे या नहीं? तो इनकम आई सौ रुपए मान लीजिए, सरचार्ज आपको टेन परसेंट देना तो दस रुपए। अब ये पूरे एक सौ दस रुपए पे चार परसेंट का सेस और लगाएंगे, फोर परसेंट का सेस और लगाएंगे, ये मैंने पिछली क्लास में भी बताया था। अब जो टोटल आएगा उतना टैक्स मुझे देना पड़ेगा। सरचार्ज किसी स्पेसिफिक पर्पस के लिए नहीं लगाया जाता, लेकिन एक एग्जाम, एक, इसका अपवाद है कि एक जगह पर टेन परसेंट सोशल वेलफेयर सरचार्ज लगाया गया था, मैं दिखाऊंगा आपको अभी वो चीज। लेकिन सरचार्ज जनरली अगर देखें तो किसी एक पर्टिकुलर चीज के लिए नहीं लगाया जाता, जैसे कि सेस, सेस हमेशा एक पर्टिकुलर कॉज के लिए लगाया जाएगा। हेल्थ एंड एजुकेशन सेस, यानी हेल्थ एक्टिविटीज पर ही हम फोकस करेंगे, वो पैसा हम हेल्थ और एजुकेशन की तरफ ही लगाएंगे, उससे जो टैक्स आएगा वो हेल्थ एंड एजुकेशन पर्पस के लिए ही लगेगा। ठीक है, जैसे कि एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट सेस इस बार जो लगाया गया है नए बजट में, वो एग्रीकल्चर के डेवलपमेंट में लगाया जाएगा। कहने का मतलब सेस का कोई पर्पस होता है, सरचार्ज का कोई पर्पस नहीं होता ऐसे। तो जिनकी अगर इनकम पचास लाख से ऊपर हो उनके ऊपर सरचार्ज लगता है। अब टेन से थर्टी सेवन परसेंट के बीच में वेरिएबल हो सकता है, उस नंबर पे जाने की जरूरत नहीं है। कहने का मतलब यह है कि अमीर लोगों पे लगता है, पचास लाख से ऊपर की एनुअल इनकम हो जिस पे लगता है उस पर। तो Income Tax के ऊपर एक टैक्स लगता है जिसे हम सरचार्ज बोलते हैं, और उन दोनों पर, उन दोनों पर कुछ सेस लगेगा, वो है फोर परसेंट, जैसे हेल्थ एंड एजुकेशन सेस, तो उन पर पूरा टैक्स लगेगा सेस। तो सेस भी एक तरह से टैक्स ऑन टैक्स है, जब पूरा निकल गया उतना आपको पे करना पड़ेगा। जैसे कि अगर आप देखेंगे तो सरचार्ज एक अपवाद है, टेन परसेंट सोशल वेलफेयर सरचार्ज। तो कस्टम, जो हमारे पास कस्टम ड्यूटी आती है, जो एक्सपोर्ट इंपोर्ट में हम कस्टम ड्यूटी लेते हैं, उस पर वो टैक्स एक तरह का कस्टम ड्यूटी लगाना एक टैक्स है, उस टैक्स पर एक टैक्स लगा जिसे हम सरचार्ज बोल रहे हैं। और वो यहां पर किसी एक पर्पस के लिए सोशल वेलफेयर सरचार्ज, यानी उस पैसे से सरकार केवल सोशल वेलफेयर करेगी, टेन परसेंट उस पर लगेगा और उससे जो पैसा आएगा उससे केवल सोशल वेलफेयर ही हो पाएगा। ठीक है, तो सेस कैसे हो सकता है? Direct tax पे चार percent health and education cess लगता है, आपको पता है। इंपोर्टेड मेडिकल डिवाइस पे पांच परसेंट हेल्थ सेस लगता है for building hospital in backward areas, जिसको हम नॉर्मली एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट्स बोलते हैं, ताकि बैकवर्ड बोल के हम उनको बुरा ना लग जाए।
तो मेडिकल डिवाइसेस पे पांच परसेंट हेल्थ सेस, यानी हेल्थ पर ही जाएगा वो सेस और कहीं नहीं जाएगा। ठीक है, ये समझ में आया आपको। और अभी नए बजट में अगर न्यू बजट 2021 की बात करें तो एक agri infrastructure and development cess AIDC cess launch किया गया है। पेट्रोल डीजल के एक्साइज पर लगेगा AIDC। Selected agriculture commodities, fertilisers, precious metals, coal, lignite के कस्टम ड्यूटी पे लगेगा एआईडीसी। और ये परसेंटेज जो है वह वेरी कर सकता है प्रोडक्ट टू प्रोडक्ट। ठीक है, तो ये एआईडीसी नाम का एक नया सेस लगाएंगे जिससे हम एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर का डेवलपमेंट करेंगे, agri infrastructure and developmental cess. ठीक है, एआईडीसी सेस। तो सेस का आपको पर्पस समझ में आया, कैसे लगता है, सरचार्ज क्या होता है, टैक्स ऑन टैक्स, सेस भी टैक्स ऑन टैक्स है, पर इनकम पे पहले सरचार्ज लगेगा, उन पर पूरे पर सेस लगेगा चार परसेंट, फिर जो टोटल आएगा उतना आपको पे करना पड़ेगा। अब आपको जैसे पता है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के तीन फंड होते हैं, कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया जिसपे पैसे डालो या पैसे निकालो गवर्नमेंट को परमिशन लेनी पड़ती है पार्लियामेंट से। ये पॉलिटी का पार्ट है, बेसिकली मैं आपको बस एक रिवीजन के लिए बता रहा हूँ। कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया जिसमें TAXATION का जितना पैसा आएगा सब यहां पर जाएगा। ठीक है, कंटिजेंसी फंड ऑफ इंडिया यानी किसी इमरजेंसी पर्पस के लिए होता है, प्रेसिडेंट यूज कर, कर सकता है, और फाइनेंस सेक्रेटरी जो होता है वो प्रेसिडेंट के बिहाफ पर करता है। तो 500 करोड़ का फंड यहां पर होता है। तो अगर कुछ ऐसी इमरजेंसी कोरोना जैसी सिचुएशन आ गई तो यहां से हम फंड यूज कर सकते हैं। यहां पर पार्लियामेंट का अप्रूवल नहीं लगेगा यूज करते समय, लेकिन यूज करने के बाद जब ये फिर से पार्लियामेंट बैठेगी तो वहां पर फिर से अप्रूवल लेना पड़ेगा कि यहां यहां पर हमने खर्च किया है और उसका अप्रूवल लेना पड़ेगा। और फिर यहां से कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से जितना पैसा बचे, मतलब जितना पैसा खर्च हुआ यहां पर ट्रांसफर कर देंगे। कंटिजेंसी मतलब किसी एक इमरजेंसी सिचुएशन के लिए फंड है। और तीसरा फंड क्या होता है हमारा, पब्लिक अकाउंट ऑफ इंडिया, तिजोरी टाइप का है। एक तिजोरी में कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया, वहां से पैसे डालोगे या निकालोगे तो गवर्नमेंट पार्लियामेंट से जरूर परमिशन लेगी, पापा से परमिशन लेगी। कंटिजेंसी फंड यानी गवर्नमेंट के पास है तो, तो इमरजेंसी सिचुएशन में यूज कर लेगी, लेकिन बाद में फिर से अप्रूवल लेना पड़ेगा। पब्लिक अकाउंट ये गवर्नमेंट के पास होता है, पब्लिक अकाउंट ऑफ इंडिया, यहां से लेना और निकालने और ले, डालने में कोई प्रॉब्लम नहीं है, किसी पार्लियामेंट की जरूरत नहीं है। तो पार्लियामेंट की अप्रूवल की जरूरत नहीं है, ये पूरा एग्जीक्यूटिव के कंट्रोल में होता है पब्लिक अकाउंट ऑफ इंडिया। तो जो भी स्कीम्स जैसे चल रही हैं उसमें जो पैसा आएगा, जैसे कि पेंशन की स्कीम है, प्रधानमंत्री कर्मयोगी या लघु व्यापारी मानधन योजना, उसमें जो पैसे लोग अपना डाल रहे हैं, सब्सक्रिप्शन जिसने लिया है वो अपना पैसा डाल रहे हैं, वो पब्लिक अकाउंट ऑफ इंडिया पे आएगा। ठीक है, तो वो ऐसा पैसा आ सकता है, वो सब हम देखेंगे। तीन फंड है, consolidated fund of India, contingency fund of India and public account of India. अब सरचार्ज कहां पर आता है, सेस कहां पर आता है, ये एक बार देख लेते हैं, इसलिए मैंने आपको ये चीजें बताई हैं, एक बार ये देख लेते हैं।
लेट से पचास हजार का आपको Income Tax देना है, उस पर दस परसेंट सरचार्ज लगेगा, ठीक है, और इन दोनों पर कुछ सेस लगेगा चार परसेंट, ठीक है। अब आपको जैसा कि पता है कि जो भी Income Tax से पैसा आएगा तो फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन या फाइनेंस कमीशन जो कि 280 आर्टिकल दिया गया है, जिसमें दिया गया है कॉन्स्टिट्यूशन के 280 आर्टिकल में, उसके हिसाब से फाइनेंस कमीशन क्या करता है, वर्टिकल डेवोल्यूशन करता है, यानी स्टेट्स को भी पैसा देता है। यूनियन और स्टेट के बीच में जो फंड होता है यूनियन का वो स्टेट्स में डिस्ट्रीब्यूट करता है, जिसको हमको बोलते हैं वर्टिकल डिस्ट्रीब्यूशन। उसके बाद में स्टेट आपस में कैसे बांटते हैं उसको बोलते हैं हम हॉरिजॉन्टल डिस्ट्रीब्यूशन। तो जब हम फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन के बारे में पढ़ेंगे तो वहां पर हम ये सारी चीजें देखेंगे। अभी समझिए कि फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन क्या करेगा, इसको सेंटर और स्टेट के बीच में डिवाइड करेगा, तो यानी इसका पैसा सेंटर को भी मिलेगा और स्टेट्स को भी मिलेगा। लेकिन जो सरचार्ज से पैसा आएगा वो केवल यूनियन का होगा, स्टेट उसमें मांगेगा नहीं और ये फाइनेंस कमीशन वाला उसको देगा नहीं, ठीक है। सरचार्ज का पैसा कहां जाएगा, केवल यूनियन के पास, वो भी कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया में, और यहां वाला भी कहां जाएगा, कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया में। लेकिन जो सेस का पैसा आएगा वो यूनियन ही लेगा, स्टेट्स को नहीं मिलेगा। लेकिन यूनियन अपने किस अकाउंट में डालेगा, पब्लिक अकाउंट ऑफ इंडिया में। समझे इस चीज को। Income Tax और surcharge consolidated fund of India में जाते हैं, सेस जो होता है वो पब्लिक अकाउंट में जाता है। Income Tax जो आता है उसको स्टेट और यूनियन के बीच में बांटा जाता है, जिसे हम वर्टिकल डिवोल्यूशन कहते हैं। ये करता कौन है, फाइनेंस कमीशन करता है, जो कि दो सौ अस्सी, टू एट्टी आर्टिकल में दिया गया है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के। ये समझ में आया पूरा कि सेस क्या होता है, सरचार्ज क्या होता है, इससे ज्यादा पढ़ने की जरूरत नहीं है। सेस एंड सरचार्ज क्लियर है। Surcharge is tax on tax and cess is also tax and tax. लगने का तरीका अलग है। Income Tax पे पहला जो टैक्स लगेगा वो सरचार्ज होगा, अगर 50 लाख से इनकम ज्यादा है एनुअल, और उन दोनों पे जितना टोटल होगा उस पे लगेगा 4% सेस। तो थोड़ा सा सी सेट तो आना ही चाहिए आपको, है ना। तो अब यहां पर हम corporate tax देख रहे थे, back to the corporation tax, जिसमें इंडियन कंपनीज थी, फॉरेन कंपनीज। तो जितना भी प्रॉफिट हुआ, देखिए प्रॉफिट पे टैक्स लगता है। अब एक होता है टर्नओवर और एक होता है प्रॉफिट। अब ये दोनों चीजें क्या हैं, मान लीजिए ये मेरी फैक्ट्री है, Tushant यादव फैक्ट्री है ना, और उसमें मैं बना रहा हूं genius, Parle G, G for genius, आप जैसे जीनियस लोग, जीनियस बना रहा हूं। मैंने इस फैक्ट्री से कम से कम 1000 पार्ले जी बनाए और मैंने इसको मार्केट में बेचा 5 रुपए के हिसाब से। टोटल कितना सेल किया मैंने, 5000 रुपए का टोटल सेल हुआ। टोटल सेल को बोलते हैं टर्नओवर। तो आपने जितना कुल बेचा उससे जितना पैसा आया आपके पास उसे बोलते हैं टर्नओवर। टर्नओवर का मतलब टोटल सेल, कितनी चीजें आपने बेची, तो जितने की भी बिक्री हो गई उससे जो पैसा आएगा उसे बोलेंगे टर्नओवर।
और टर्नओवर के बाद अब ये जितना पांच हजार रुपए आ गया, लेट से मैंने रॉ मटेरियल में कुछ पैसा लगाया होगा, जो लेबर काम कर रहे हैं उनको वेजेस दे रहा हूँ, लैंड किसी के लैंड पर अगर मैं अपना फैक्ट्री बनाया तो उसको मैं रेंट भी पे कर रहा हूँ, ठीक है, वो सब काटने के बाद उसको माइनस करेंगे, है ना, जो मेरा एक्सपेंडिचर हुआ उसको माइनस करेंगे और जो फिर आएगा उसे हम बोलेंगे प्रॉफिट। लेट से तीन हजार रुपए मैंने माइनस कर दिए, रॉ मटेरियल ये सब का खर्चा दिया, और उसके बाद जो मेरे पास बचा दो हजार रुपए, वो मेरा प्रॉफिट है। इस दो हजार पर ही टैक्स लगेगा, यानी प्रॉफिट पर ही टैक्स लगेगा, तो दो हजार पे टैक्स लगेगा, समझे इस बात को। तो टर्नओवर टोटल सेल पे टैक्स नहीं लगता भाई साहब, टैक्स किस पे लगता है? प्रॉफिट पे टैक्स लगता है। I hope कि आप समझ में आ रहा होगा आपको। तो टैक्स लगेगा प्रॉफिट पे, इंडियन कंपनीज हो, फॉरेन कंपनीज हो, या जमाइका की हो या इंग्लैंड की हो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, लगेगा तो टैक्स किस पे लगेगा? प्रॉफिट पे। तो फोर्टी परसेंट लगा टैक्स प्रॉफिट पे, प्लस सरचार्ज अगर पचास लाख से ज्यादा कमा रही है एनुअली तो इस टैक्स पर एक टैक्स लगेगा जिसे हम सरचार्ज बोले, और इन दोनों पर कंबाइंड जितना आएगा उस पर कुछ सेस लगाएंगे हम, four percent health and education cess. अब जितना आएगा यहां पर उतना फॉरेन कंपनीज को पे करना पड़ेगा। इंडियन कंपनीज की बात करें, इंडियन कंपनीज का टर्नओवर यानी टोटल सेल की बात कर रहे हैं। अब देखिए यहां पर टोटल सेल की बात कर रहे हैं, अगर टोटल सेल चार सौ करोड़ से ज्यादा है, अप टू फोर हंड्रेड करोड़ है, यानी चार सौ करोड़ से कम है, तो पच्चीस percent tax on profit, tax हमेशा प्रॉफिट पे। हमने कंपनीज को डिवाइड करने के लिए कि अलग-अलग कंपनीज से अलग-अलग पैसा लेना है, तो जिसका टर्नओवर चार सौ करोड़ से नीचे है उन कंपनीज को अलग कर लिया। नाइन्टी नाइन पॉइंट थ्री परसेंट कंपनी, सारी कंपनीज लगभग लगभग वहीं पर आ जाती हैं चार सौ करोड़ के नीचे का जिनका टर्नओवर है। जीरो पॉइंट सेवन कंपनीज इंडिया में ऐसी हैं जिनका चार सौ करोड़ ऊपर के, चार सौ करोड़, चार सौ करोड़ के ऊपर, चार सौ करोड़ के ऊपर का टर्नओवर है। नाइन्टी नाइन पॉइंट थ्री परसेंट कंपनीज हैं इंडियन कंपनीज जिसका चार सौ करोड़ के नीचे का टर्नओवर है टोटल सेल। उन पे जो प्रॉफिट वो कमाएंगे, टर्नओवर पे नहीं लगेगा, प्रॉफिट कमाएंगे उस पर ट्वेंटी फाइव परसेंट क्या देंगे हम? टैक्स। उस टैक्स के ऊपर सरचार्ज, उसके ऊपर सेस, इतना रुपए उनको पे करना पड़ेगा। और अगर चार सौ करोड़ के ऊपर हैं तो थर्टी परसेंट टैक्स, फिर सेस, फिर सरचार्ज। इसका मतलब यह है कि जो कम कमा रही हैं उन पर कम लिया, जो ज्यादा कमा रही है उन पर ज्यादा लिया। समझे इस बात को? ये बात समझा आपने? ठीक है। अब ये सितंबर से पहले था, सितंबर दो हज़ार अठारह में हमने कुछ नए रिफॉर्म लिए, क्योंकि उस समय इकोनॉमी स्लो डाउन में जा रही थी, ऑटोमोबाइल सेल जो थी वो कम हो गई थी, स्लो डाउन आ रहा था इकोनॉमी में। तो गवर्नमेंट ने क्या किया, सितंबर दो हज़ार उन्नीस में corporate tax कट की है और इंडियन कंपनीज और जो इंडियन कंपनीज में जिनका टर्नओवर अलग-अलग था उनको डिवाइड नहीं किया, उनका डिवीजन हटा दिया कि चार सौ करोड़ के अंदर की हो या बाहर की हो, दोनों को ही बाईस परसेंट प्रॉफिट पे टैक्स देना पड़ेगा, सेस देना पड़ेगा और सरचार्ज देना पड़ेगा।
तो वो जो डिमार्केशन हमने किया था वो हटा दिया। और फॉरेन कंपनीज को 40% ही देना है, उन पर कोई रियायतें नहीं, उन पर हम कुछ कुछ नहीं करेंगे। हम इंडियन इंडस्ट्रीज को प्रमोट कर रहे हैं, इंडियन कंपनीज को प्रमोट कर रहे हैं। 22% tax plus cess plus surcharge अगर देखेंगे तो ये पच्चीस दशमलव वन सात के वन सेवन के लगभग आता है, उस पर जाने की जरूरत नहीं है हमें, ठीक है। और बजट 2020-21 में उन्होंने कहा, और उससे पहले एक अच्छा रिफॉर्म और क्या है, बी वाला भी देख लीजिए। उन्होंने कहा कि अगर कोई नई मैन्युफैक्चरिंग कंपनी, यानी मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में आएगी, किसमें, मैन्युफैक्चर करने के लिए होगी, और उसने 1 अक्टूबर 2019 से पहले रजिस्टर्ड कर लिया अपने आप को, यानी सितंबर 2019 में उन्होंने ये चीज कही और उन्होंने कहा कि 1 अक्टूबर 2019, मतलब आने वाले समय में 1 अक्टूबर 2019 से किसी नई इंडियन मैन्युफैक्चरिंग कंपनी ने अगर अपने आप को रजिस्टर्ड किया तो उसके प्रॉफिट पे हम केवल 15% टैक्स लेंगे और सेस लेंगे और सरचार्ज लेंगे। यानी स्टार्टअप इंडिया को प्रमोट किया कि भाई आप नई मैन्युफैक्चरिंग, लेकिन मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज खड़ी कीजिए, 1 अक्टूबर 2019 से रजिस्टर्ड कीजिए और उसको शुरुआत कीजिए, हम आपसे केवल 15% टैक्स लेंगे प्रॉफिट पे आपके, सेस लेंगे और सरचार्ज लेंगे। और 2020-21 में उन्होंने नई इंडियन इलेक्ट्रिसिटीज कंपनीज को भी एलिजिबल कर दिया। तो मैन्युफैक्चरिंग में एक्चुअली इलेक्ट्रिसिटीज नहीं आती हैं, पर उन्होंने 2020-21 के बजट में कहा कि इनको भी हम प्रमोट करना चाहते हैं, तो नई जो इंडियन इलेक्ट्रिसिटी कंपनीज होगी वो भी एलिजिबल हैं, उनसे भी हम 15% सेस और सरचार्ज लेंगे। कंडीशन यही है, 1 अक्टूबर 2019 के बाद उन्होंने रजिस्टर्ड किया हो तो। समझिए इस बात को, ये पूरी बात समझ में आई, ये पूरा डेवलपमेंट समझ में आया आपको। तो कॉर्पोरेशन पे क्या लगा, इंडियन कंपनीज तो या फॉरेन कंपनीज, लगेगा corporate tax. कॉर्पोरेशंस पे लगता है corporate tax और एक लग सकता है minimum alternate tax. अब ये क्या होता है ये समझते हैं। देखिए एक चीज है, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि 9 लाख मैंने कमाए और मैंने कुछ डिडक्शन लिए थे जो Income Tax एक्ट में दिए गए हैं, वो डिडक्शन मैं ले सकता हूं और मैं अपनी इनकम को कम दिखा सकता हूं और फिर उस कम यानी टैक्सेबल इनकम पर मैं टैक्स पे करूंगा। अब कुछ कंपनीज बहुत चालू थी, जैसे कि रिलायंस, रिलायंस बहुत चालू थी। उन्होंने क्या किया, अच्छे अच्छे चार्टर्ड अकाउंटेंट हायर किए और उन चार्टर्ड अकाउंटेंट को अच्छी अच्छी सैलरी दी और उन्होंने कहा कि Income Tax एक्ट के प्रोविजंस का ऐसे इस तरह से यूज करो कि जो अपना प्रॉफिट है वो जीरो दिखा दो। तो लेट्स से उनका प्रॉफिट 9 लाख रुपए है पूरे साल में, मैं मान लेता हूं कंपनीज का ऐसा नहीं होता, 9 लाख का प्रॉफिट है, तो उन चार्टर्ड अकाउंटेंट को कहा कि आप Income Tax में जो भी प्रोविजंस दिए हैं उसका कुछ इस तरह से यूज करो, यहां पर इन्वेस्ट करो, वहां पर इन्वेस्टमेंट करो, वो डिडक्शन लो, ये एग्जम्पशन लो, ऐसे करते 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 अपना जो प्रॉफिट है उसको शून्य, अंडा, जीरो दिखा दो। अगर जीरो दिखाओगे तो टैक्स कितना दे, देना पड़ेगा, चाहे जितना बड़ा परसेंटेज टैक्स हो, देना कितना पड़ेगा, जीरो टैक्स देना पड़ेगा। तो ये कंपनीज बहुत चालू थी, दे वर वेरी क्लेवर। अच्छे अच्छे चार्टर्ड अकाउंटेंट को हायर करके वो अपना पूरा प्रॉफिट ही जीरो दिखा देती थी, नेट प्रॉफिट बोले तो जीरो।
और जब नेट प्रॉफिट जीरो हो गए तो उसमें चाहे तीस परसेंट टैक्स मांगो चाहे पचास परसेंट टैक्स मांगो, जीरो का तो जीरो आएगा। तो गवर्नमेंट को टैक्स नहीं मिल रहा और वो कह रही है इतनी कंपनीज ये इतना अर्न कर रही हैं, इनका टर्नओवर इतना है, सेल इतना कर रही हैं, पर टैक्स के नाम पे तो ये जीरो दे रहे हैं हमें। हाँ, ये बहुत दिक्कत वाली बात हो रही है। आर्यभट्ट का जीरो हमें तो बड़ा खल रहा है भाई। तो गवर्नमेंट ने सोचा यार कुछ करें। अब गवर्नमेंट बैठते हैं आईएएस ऑफिसर, कुछ ना कुछ तो करेंगे ही वो। और उन्होंने दिमाग लगाया कि चलो ठीक है, उन्होंने कहा कि चलो ठीक है कंपनीज, तुम जो दे रहे हो तो ठीक है, अब कुछ गेम खेलते हैं। उन्होंने कहा एक चीज और कैलकुलेट करो जिसे हम कहते हैं बुक प्रॉफिट। क्या बोलते हैं भाई? Book profit. ये कैसे कैलकुलेट करें? तो कंपनीज से उन्होंने कहा कि एक चीज कैलकुलेट करो जिसे हम कह रहे हैं बुक प्रॉफिट। कैसे कैलकुलेट करना है? उन्होंने कहा कि जो भी आपका नेट प्रॉफिट आया, ये सब डिडक्शन विडक्शन जो भी आपने लिया, उसके बाद जो भी आपका नेट प्रॉफिट आया उसको रखो, और ये सब आपके लेने के बाद आपका अगर जीरो आ रहा है, नेट प्रॉफिट जीरो है, ठीक है, अभी तक जीरो आ रहा है ना नेट प्रॉफिट, नेट प्रॉफिट जीरो आए तो आपका जितना भी नेट प्रॉफिट है वो सामने लिख दो जीरो। उन्होंने लिख दिया। फिर कहा कि क्या करें भाई साहब, तो गवर्नमेंट ने कहा कि अब ये जीरो लिख दिया, अब आपने जैसे आपकी नौ लाख थी उसमें आपने एक्स वाई जेड करके कुछ एग्जाम्पशन लिए थे तभी आपका नेट प्रॉफिट जीरो आया था। तो गवर्नमेंट ने कहा कि कुछ एग्जाम्पशन को लेट से एक्स वाई को हमने डिसअलाउ कर दिया, हमने इनको कहा कि ये डिसअलाउड है, मानिए आप कि एक्स और वाई एग्जाम्पशन हम आपको नहीं देना चाहते हैं, तो आप नेट प्रॉफिट में इनको दोबारा जोड़ दीजिए, एक्स और वाई ये सब जोड़ दीजिए जितना भी मैंने डिसअलाउ किया, लेट से एक्स लेट से आर, कुछ भी मान लीजिए, ये सर्टेन चीजें मैंने डिसअलाउड कर दी हैं। तो आपने अगर जो मैंने चीजें डिसअलाउ की हैं उनको अगर आपने एग्जेम्पशन में काउंट किया है तो उनको दोबारा से जोड़ दीजिए। तो लेट से कि आपने अगर दो लाख रुपए ऐसे जोड़ा हो तो गवर्नमेंट ने क्या कहा कि दो लाख रुपए फिर से जोड़ दो, तो आपने इनको फिर से दो लाख रुपए जोड़ दिया। और फिर आपने जो कैलकुलेट किया उसने उन्होंने क्या कहा, इसे हम कहेंगे बुक प्रॉफिट। तो यहां पर कितना आएगा, दो लाख रुपए। और उन्होंने कहा कि बुक प्रॉफिट जो भी आए उसका आप 18.5% टैक्स भर देना, जिसे वो बोलते हैं minimum alternate tax, जिसे वो क्या बोलते हैं, M A T, minimum alternate tax. तो minimum alternate tax क्या है, ऐसी कंपनीज जो जीरो प्रॉफिट दिखा रही थी तो गवर्नमेंट ने उनसे कहा कि आप अपना बुक प्रॉफिट कैलकुलेट करो। तो आपने कुछ डिडक्शन लिए हैं, सर्टेन डिडक्शन को हमने डिसअलाउड कर दिया है, वो आप फिर से जोड़ो, उससे बुक प्रॉफिट निकालो और उसके ऊपर 18.5% निकालो। अब आपने corporate tax भी जोड़ा अपना, ठीक है, आपने 9 लाख लिखे और जिन्होंने उसने अलाउ नहीं किए हैं गवर्नमेंट ने वो सब आपने जोड़े, वो सब आपने माइनस किए। बेसिकली जो आया टैक्सेबल इनकम उस पर आपने corporate tax निकाला। अब गवर्नमेंट ने कहा कि अगर आपका जीरो आ रहा है, टैक्सेबल इनकम आपकी जीरो आ रही है, यानी नेट प्रॉफिट आपका जीरो आ रहा है, तो आप क्या कीजिए, बुक प्रॉफिट निकालिए। तो कुछ सर्टेन चीजों को हम डिसअलाउ करते हैं, आप उनको दोबारा जोड़िए और दोबारा जोड़कर वो पूरा फिर से बनाइए और जो बुक प्रॉफिट आए उस पर 18.5% टैक्स दीजिए प्लस सेस प्लस सरचार्ज। तो सेस और सरचार्ज तो है ही है।
और corporate tax अगर दोनों आप कैलकुलेट कर रहे हैं तो आपने कहा कि हमने minimum alternate tax भी कैलकुलेट किया और corporate tax भी कैलकुलेट किया, तो दोनों में जो बड़ा हो वो पे कर दो आप। समझे इस चीज़ को? यानी जो कंपनीज बहुत चालाक बन रही थी, जीरो प्रॉफिट दिखा रही थी, तो गवर्नमेंट ने कहा कि चलो कुछ नहीं से तो बेहतर है 18.5% हम ले लेते हैं इनसे। This is the power of government. तो कॉर्पोरेशन पे कॉर्पोरेशन पे Corporation tax लग सकता है, corporate tax या minimum alternate tax depending upon the situation. Situation क्या है कि भाई आपने कैसे कैलकुलेट किया है। अगर आपने जीरो प्रॉफिट दिखाया तो बुक प्रॉफिट दिखाओ फिर, अब बुक प्रॉफिट पे देखेंगे कि कितना टैक्स लग रहा है, फिर वाला पे करो आप। समझे इस बात को? और अभी सितंबर 2019 में पहले 18.5% था minimum alternate tax, उसको घट के 15% कर दिया। जो चीज हमने कंपनीज के केस में किया कि डिडक्शन माइनस कर रहे थे, नेट प्रॉफिट जीरो दिखाया, ऐसा तो इंडिविजुअल भी कर सकता है, मैं भी कर सकता हूं। मेरी इनकम 9 लाख आए और मैं ये डिडक्शन दिखाऊं, वो डिडक्शन दिखाऊं कि मैंने यहाँ पर इंश्योरेंस ले रखा है, यहाँ पर हेल्थ इंश्योरेंस ले रखा है, यहाँ पर पेंशन की योजना ले रखी है, मैं भी जीरो दिखा सकता हूँ अपना प्रॉफिट। तो फिर गवर्नमेंट क्या करेगी? तो गवर्नमेंट ने कहा कि इन पर हम मैट लगाते हैं, आप पर AMT लगाएंगे, alternate minimum tax. सेम चीज आपको भी कहेंगे अपना बुक प्रॉफिट निकालो, कुछ डिडक्शन हम डिसअलाउ कर देंगे आपके लिए और आपसे कहेंगे कि बुक प्रॉफिट निकालिए और बुक प्रॉफिट निकाल के उसका सर्टेन परसेंटेज हमको टैक्स में पे कर दीजिए, सेस प्लस सरचार्ज। उसको बोलते हैं Alternate Minimum Tax. तो Alternate Minimum Tax जो है ये AMT, ये इंडिविजुअल को भी देना है और कॉर्पोरेट कोऑपरेटिव सोसाइटीज को भी देना है, ठीक है। तो कोऑपरेटिव सोसाइटीज और इंडिविजुअल के लिए AMT है, बुक प्रॉफिट पे निकालिए, और कॉर्पोरेशंस के लिए MAT है, minimum alternate tax. तो कॉर्पोरेशन की बात कर ली हमने, कंपनीज की बात कर ली जिनको Corporation tax देना पड़ेगा या मैट देना पड़ेगा, minimum alternate tax. Cooperative societies होंगी तो उनको अगर बुक प्रॉफिट पे Alternate Minimum Tax देना पड़ेगा या तो उनको Corporation tax देना पड़ेगा। Corporation tax कितना देना पड़ेगा? पहले 30% सेस प्लस सरचार्ज देना पड़ता था, अभी बजट 2020-21 में कहा गया कि आपको भी 22% देना पड़ेगा प्रॉफिट पे प्लस सरचार्ज प्लस सेस। तो कोऑपरेटिव सोसाइटीज को भी 22% cess plus surcharge plus cess, और AMT अगर आपने जीरो अपना प्रॉफिट दिखाया तो फिर आप बुक प्रॉफिट कैलकुलेट करो और उस पर आप Alternate Minimum Tax दो, तो बच नहीं सकते हो, टैक्स तो आपको देना पड़ेगा। और एक तरह की स्टार्टअप कंपनीज हो सकती हैं। स्टार्टअप स्टार्टअप कंपनीज का मतलब ये है कि जो 10 साल से छोटी हैं, मैंने उनकी एज जो है 10 साल नहीं हुई है, यानी they are not older than 10 years and उनका जो टर्नओवर है that is not more than 100 crore. तो स्टार्टअप किसे कहेंगे हम? जिसकी एज 10 साल से कम की हो और टर्नओवर 100 करोड़ से कम का हो, उसे बोलेंगे स्टार्टअप कंपनीज, और उनको भी Corporation tax देना पड़ेगा। लेकिन 2020-21 के बजट के पहले ही उनको कहा गया था कि 100% टैक्स डिडक्शन देंगे अगर जो भी प्रॉफिट होगा पहले तीन साल में, तो जो भी पहले तीन साल में प्रॉफिट आएगा उसका पूरा हम डिडक्शन आपको दे देंगे, आप रिड्यूस कर लीजिए। यानी गवर्नमेंट खुद ही कह रही है, इसका मतलब ये नहीं कि उनको बुक प्रॉफिट कैलकुलेट करना पड़ेगा। गवर्नमेंट कह रही है कि पहले की जो तीन साल है उसमें जो भी प्रॉफिट आएगा हंड्रेड परसेंट टैक्स डिडक्शन, ताकि स्टार्टअप को प्रमोट करने के लिए, ठीक है। और इसमें बजट 2020-21 में उनके जो कुछ टेक्निकल नॉर्म्स थे उन सबको रिलैक्स किया, उसमें जाने की जरूरत नहीं है। तो स्टार्टअप कंपनीज कौन सी हैं? जो दस साल की नीचे की कंपनी है, जो दस साल से छोटी हैं और जिनका टर्नओवर सौ करोड़ से नीचे का है, ठीक है। ये चीज़ समझ में आ रही है, ये पूरा आपको समझ में आया, ये सारा कुछ I hope कि आपको समझ में आया होगा। Corporation tax क्लियर है, minimum alternate tax, alternate minimum tax, ये सारे टैक्स क्लियर हैं। चलिए बढ़िया, सेस क्लियर है, सरचार्ज क्लियर है, ठीक है। अब मैंने आपको जो बताया यहाँ तक आपको सब कुछ क्लियर है, minimum alternate tax, corporation tax और ऑल्टरनेट Minimum Tax और ये सारी चीज़ें आपको क्लियर है। अब कॉर्पोरेशन पे लगता है Corporation Tax और minimum alternate tax, दोनों में से एक। कोऑपरेटिव सोसाइटीज पे लग सकता है Corporation Tax या तो ऑल्टरनेट Minimum Tax. इंडिविजुअल पे भी मैंने आपको बताया, या तो उस पर Income Tax लगेगा और Income Tax में अगर वो book profit, net profit zero दिखा रहा है अपना, तो उसको भी ऑल्टरनेट Minimum Tax पे करना पड़ेगा। तो ये तो हम समझ चुके हैं ऑल्टरनेट Minimum Tax क्या है। तो सेम कंपनीज के केस में क्या था, वही हमने बुक प्रॉफिट इंडिविजुअल के केस में कैलकुलेट करके किया। अब इंडिविजुअल के केस में एक चीज हमें समझनी है, Income Tax. तो चलिए Income Tax कैलकुलेट करते हैं भाई एग्जाम्पल से। आइए, मान लीजिए मेरी एनुअल इनकम है नाइन लाख रुपीस, ठीक है, और टैक्स मैंने डिडक्शन लिए हैं, एग्जम्पशन लिए हैं Income Tax एक्ट 1961 में जो भी दिए गए हैं, लेट से 3.5 लाख रुपीस के, तो मेरे पास 5.5 लाख रुपीस आई टैक्सेबल इनकम। क्या है ये? टैक्सेबल इनकम, जिस पर टैक्स कैलकुलेट किया जाएगा। तो तब तक गवर्नमेंट आती है, कहती है रुको रुको रुको, आप सैलरीड एम्प्लॉय हो, <laughs> क्या आप सैलरीड एम्प्लॉय हो? तो मैंने कहा हाँ गवर्नमेंट जी, मैं तो सैलरीड एम्प्लॉय हूँ। तो कहा अच्छा रुकिए, फिर मैं आपको एक डिडक्शन देना चाहता हूँ, स्टैंडर्ड डिडक्शन। क्या देना चाहते हैं गवर्नमेंट? Standard deduction. तो मैंने कहा कितने का? कह रहे हैं पचास हजार रुपए का। मैंने कहा बहुत अच्छे, दे दीजिए। तो उन्होंने कहा कि आपकी टैक्सेबल इनकम अब इतनी नहीं होगी, इसमें पचास हजार रुपए माइनस कीजिए, तब जो निकल के आए वो टैक्सेबल इनकम होगी। मैंने कहा बहुत बढ़िया, मैंने माइनस कर दिया, आई पांच लाख रुपए। ये क्या है? टैक्सेबल इनकम है। तो पिछले बजट में नया स्लैब आया था, उस स्लैब के अकॉर्डिंग भी हम कैलकुलेट कर सकते हैं अपना Income Tax. तो इस पर हम क्या कैलकुलेट करेंगे? Income Tax. ओल्ड स्लैब भी है और न्यू स्लैब भी है। न्यू स्लैब पिछले वाले बजट में आया था, वो ऑप्शनल है, अगर आप करना चाहें तो करें और नहीं करना चाहें तो आप ओल्ड स्लैब के अकॉर्डिंग भी अपना Income Tax कैलकुलेट कर सकते हैं, आपकी इच्छा है, ठीक है। तो पांच लाख का हमको Income Tax कैलकुलेट करना है। तो ओल्ड स्लैब में क्या था कि जीरो टू 2.5 लाख अगर आपकी इनकम है तो उस पर जीरो परसेंट टैक्स देना पड़ता था। 2.5 से अगर 5 लाख की इनकम है तो उस पर पांच परसेंट टैक्स देना पड़ता है। पांच लाख से अगर 10 लाख तक की इनकम है तो 20 परसेंट टैक्स देना पड़ता है, और 10 लाख के अगर ऊपर है तो आपको 30 परसेंट टैक्स देना पड़ता है।
तो ये ये टैक्स स्लैब थे, तो मैंने कैलकुलेट किया कि मेरे पाँच लाख तक ही हैं, तो पहले ढाई लाख में मुझको जीरो देना है, यानी पाँच लाख का पहला ढाई लाख कितना हुआ उसमें जीरो देना है, तो कितना आएगा जीरो। और ढाई से अगर पाँच लाख, यानी ढाई लाख पर कितना देना पड़ेगा पाँच परसेंट, तो टू पॉइंट फाइव लाख पर फाइव परसेंट कैलकुलेट करोगे तो कितना आएगा बारह हजार पाँच सौ। मैंने कैलकुलेट करके रखा है, आप भी कैलकुलेट करके देख सकते हो। तो टू पॉइंट फाइव लाख पर अगर पाँच परसेंट कैलकुलेट करोगे तो बारह हज़ार पाँच सौ आएगा। तो मेरी तो पाँच ही लाख तक की इनकम थी, तो पाँच से दस वाला पे जाऊंगा नहीं क्योंकि वहां पर जीरो है मेरे पास, तो, तो यहीं तक रहूंगा। कितना आएगा बारह हज़ार पाँच सौ। तो मुझे कितनी इनकम पे करनी पड़ेगी Income Tax के रूप में बारह हज़ार पाँच सौ रुपये। और मुझे सरचार्ज लगेगा नहीं क्योंकि पचास लाख रुपए के ऊपर तो मैं जा नहीं रहा। इस पर क्या लगेगा, सेस जरूर लगेगा, फोर परसेंट का सेस, फिर आएगा टोटल इनकम मुझको इतनी देनी है, ठीक है। लेकिन गवर्नमेंट ने क्या कहा कि जिनकी भी इनकम, तो एंट्रीम बजट आया था फेब दो थाउजेंड, टू थाउजेंड नाइनटीन में, जब इलेक्शन ईयर था तो एंट्रीम बजट आता है। उस समय पीयूष गोयल साहब ने कहा कि जिसकी भी इनकम अप टू फाइव लाख है, यानी आपकी अगर टैक्सेबल इनकम पांच लाख के नीचे है, तो अगर जितना भी आपको टैक्स आ रहा है, यानी बारह हजार पांच सौ ही आएगा अगर जोड़ेंगे, उतना टैक्स आपको माफ कर दिया जाएगा, यानी आपको टैक्स रिबेट मिल जाएगा बारह हजार पांच सौ का। तो मुझे टोटल कितना देना पड़ा अब इसमें बारह हजार पांच सौ माइनस कर दीजिए तो मुझे देना पड़ा जीरो, जीरो का सेस परसेंट निकालोगे तो वो भी जीरो ही आएगा, तो टोटल मुझको कितना देना पड़ेगा, जीरो Income Tax. समझो इस चीज को, पहले अगर सैलरीड एम्प्लॉयड हो आप तो आपको पचास हजार का तो डिडक्शन मिलेगा, नो मैटर what आपकी इनकम है, तो पचास हजार का स्टैंडर्ड डिडक्शन मिलेगा। लेकिन अगर आप पांच लाख के भीतर कमाते हो, यानी अप टू फाइव लाख आपकी टैक्सेबल इनकम है, टैक्सेबल इनकम कितनी है आपकी पांच लाख के भीतर, यानी अगर पांच लाख के ऊपर अगर एक लाख भी हो गया या एक रुपए भी हो गया, अगर छह लाख हो गया, तब आपको बारह हजार पांच सौ जो आपको रिबेट मिल रहा था वो नहीं मिलेगा, अप टू फाइव लाख में ही मिलेगा, बाकी में आपको नहीं मिलेगा। समझ रहे हैं, छह लाख हो गई तो आपको ये जो बारह हजार पांच सौ का रिबेट है वो नहीं मिलेगा। यानी अगर छह लाख है तो बारह हजार पांच सौ पे करो, और छह लाख में ये देखो पांच से दस लाख बीस परसेंट है, तो ये एक लाख का बीस परसेंट, बीस हजार ये भी पे करो, पूरा जोड़ लो, इतना आप पे करो। यानी अगर आपकी अप टू फाइव लाख है इनकम तभी आपको ये छूट मिलेगी बारह हजार पांच सौ की। एक रुपए भी ज्यादा हो गया तो बारह हजार पांच सौ भी पे करो, अगला जो जितना ज्यादा हो गया उस पर अगली स्लैब के हिसाब से अपना कैलकुलेट करो और वो एडिशनल और पे करो, उसके ऊपर उन सब के ऊपर चार परसेंट सेस और पे करो। तो ये गरीब लोगों के लिए कि बारह हजार पांच सौ आपकी पांच लाख से भीतर की इनकम है तो बारह हजार पांच सौ आपको हम रिबेट दे देते हैं ताकि आपके पास हाथ में पैसे हों, आप एक्सपेंडिचर ज्यादा करो, कंजम्पशन ज्यादा करो, इन्वेस्टमेंट ज्यादा करो इकोनॉमी में, ताकि इकोनॉमी बूस्ट हो, क्योंकि उस समय भी स्लो डाउन पे इकोनॉमी जा रही थी और इलेक्शन ईयर था, तो ऐसे लोभ लुभावन वाली चीज देके जनता को, वोट बैंक को अपनी तरफ खींचना था बेसिकली।
तो स्टैंडर्ड डिडक्शन तो सैलरीड एम्प्लॉयड को मिलता है, लेकिन 12,500 की रिबेट किसको मिलती है? रिबेट उसको ही मिलती है जिसकी टैक्सेबल इनकम 5 लाख तक की है। कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए इसमें। देखिए 5 लाख से एक रुपये भी ज़्यादा हुआ तो वो चीज़ नहीं मिलेगी आपको, 12,500 पे करना पड़ेगा और बाकी चीज़ भी जो आएगी वो भी पे करना पड़ेगा। लेकिन लेट से 4 लाख की इनकम है आपकी, आपको 10,000 रुपये का ही टैक्स भरना है। मैं इसको मिटा देता हूँ। लेट से आपकी 4 लाख की इनकम है, अभी मैं ऐसे मान लेता हूँ 4 लाख तक की इनकम है टैक्सेबल इनकम, और मैंने टैक्स कैलकुलेट किया दस हज़ार रुपये आए। तो ऐसा नहीं कि अब आपको बारह हज़ार पाँच सौ रुपये मिलेंगे तो दो हज़ार पाँच सौ रुपये आपके घर पहुँचवाए जाएंगे, ऐसा भी नहीं है। आपको दस हज़ार रुपये की रिबेट मिल जाएगी कि दस हज़ार भी आप रख लो, छूट है आप, यानी अप टू 12,500 रुपीज़ की रिबेट है, अप टू, यानी जितना भी आएगा आपको सब कुछ रख लो अपने पास, देना मत। लेकिन कंडीशन क्या है, अप टू 5 लाख की आपकी इनकम टैक्सेबल इनकम होनी चाहिए। समझे इस बात को, समझे, बहुत अच्छा। कैसे कैलकुलेट करते हैं सब आपने देख लिया। टैक्स स्लैब के अकॉर्डिंग कैलकुलेट करते हैं। ओल्ड स्लैब हो सकता है, न्यू स्लैब हो सकता है। अब देखिए पहले क्या था, ओल्ड स्लैब, ओल्ड स्लैब और न्यू स्लैब में क्या अंतर है। अगर आपने एग्जेम्पशंस, डिडक्शन, स्टैंडर्ड डिडक्शन जो मैंने अभी बताया पचास हज़ार रुपये सरकार दे रही है, अगर वो सारे एग्जेम्पशन और डिडक्शन आप लेंगे तो आपको अपना Income Tax जो कैलकुलेट करना पड़ेगा ये ओल्ड स्लैब के अकॉर्डिंग कैलकुलेट करना पड़ेगा। ठीक है, तो मैंने 9 लाख की चीज में मैंने केवल 5 लाख पर ही टैक्स स्लैब कैलकुलेट करने शुरू किए थे। लेकिन अगर मैं एग्जेम्पशन एग्जेम्पशन ये सब कुछ ना लूं तो मैं 9 लाख अगर मानूं उसे तो 9 लाख पर मुझे ये कैलकुलेट करने पड़ेंगे। तो ये थोड़े से क्या स्लैब क्या कर दिए उन्होंने, कम कर दिए। देखिए कैसे, तो point up to 2.5 lakh, यहाँ पर जीरो, यहाँ पर भी जीरो, 2.5 लाख से 5 लाख, यहाँ पर 5%, यहाँ भी 5%। लेकिन 5 लाख से 10 लाख के बीच में यहाँ 20% है, लेकिन यहाँ से इनको दोनों को ब्रेक कर दिया उसने। 5 लाख टू 7.5 लाख 10% पे करो, 7.5 लाख टू 10 लाख 15% पे करो, उसके आगे 2.5 लाख बढ़ाएगा 20%, आगे 2.5 लाख 25%, यानी 2.5 लाख लाख बढ़ाते जाओ और यहाँ पर 5-5% बढ़ाते जाओ। ये न्यू स्लैब है। और ये ओल्ड स्लैब है कि 5 से 10 लाख आपको 20% पे करना है, 10 लाख के ऊपर जितना भी हो उसके ऊपर 30% पे करना है। ये स्लैब क्या है, थोड़े छोटे छोटे हैं। तो अगर इससे आप कैलकुलेट करोगे तो ऐसा माना जाता है कि अगर आपकी सैलरी लेट से 15 लाख है एनुअल सैलरी, यानी आप थोड़ा सा मिडिल क्लास में आते हैं, तो अगर इन दोनों के हिसाब से आप डिडक्शन विडक्शन लेके उधर कैलकुलेट करोगे, इधर बिना डिडक्शन के कैलकुलेट करोगे तो 1.95 लाख रुपए आपको देने पड़ेंगे, यहाँ पर 2.73 लाख देने पड़ेंगे। आपकी मर्जी है, अगर आप डिडक्शन लेके 2.73 लाख रुपीज टैक्स देना चाहते हो तो कोई बात नहीं, मर्जी आपकी है, ऑप्शनल है, है ना। आपको ये लेना है 1.95 लाख तो ले सकते हो। लेकिन अगर गरीब आदमी है तो 5 लाख रुपए पे तो उसको यहाँ पर जीरो पे करना पड़ेगा, इस साइड यहाँ पर तो उसको जीरो लगेगा, लेकिन यहाँ पर कैलकुलेट करेगा तो कुछ ना कुछ आ जाएगा। समझ रहे हैं इस चीज को? तो गरीब आदमी के लिए ओल्ड स्लैब अच्छा है, मिडिल क्लास रिच लोगों के लिए न्यू स्लैब बढ़िया है।
ये तो बस टैक्स कैलकुलेट करने का तरीका है, ये पूछता नहीं UPSC के भाई टैक्स कैसे कैलकुलेट करेंगे। 2.73 लाख रुपीस यहाँ पर मिल रहे थे ओल्ड स्लैब में, और यहाँ पर 1.95 लाख नाइन फाइव लाख रुपीस मिल रहे हैं। इसका मतलब सरकार ये नहीं कहेगी कि यार मेरा तो रेवेन्यू या टैक्स रेवेन्यू कम हो गया, पहले मुझे 2.73 लाख रुपए मिल रहे थे, यहाँ पर माइनस, यहाँ पर 1.95 लाख ही रुपीस मिल रहे हैं अगर नए सिस्टम पे, तो ऐसा क्यों किया? और अगर ऐसा किया तो इसे कहते क्या है फिर? तो ऐसा करने के कुछ रीजंस हैं कि इन्वेस्टमेंट बढ़ेगा, इकोनॉमी में बूस्ट आएगा, ये सारे रीजंस हैं। लेकिन ऐसा करने को कहते क्या हैं? इसे बोलते हैं रेवेन्यू फोरगोन या टैक्स एक्सपेंडिचर। रेवेन्यू फोरगोन या टैक्स एक्सपेंडिचर का मतलब ये है कि सरकार ने अपनी इच्छा से वो पैसा छोड़ दिया कि यार रख लो तुम, ले जाओ, मुझे नहीं चाहिए। यानी ये जो कमी आ रही है, और ऐसे करते करते सरकार ने कैलकुलेट किया कि उसको चालीस हजार करोड़ रुपए का रेवेन्यू फोरगोन हो जाएगा, यानी चालीस हजार रुपए करोड़ उसको घाटा हो जाएगा। तो इसको बोलते हैं टैक्स एक्सपेंडिचर या रेवेन्यू फॉरगोन। समझे इस चीज को? तो Income Tax कैलकुलेट करना सीखा आपने, इस पर सेस लगेगा, सरचार्ज लगेगा, कब लगेगा? 50 लाख के ऊपर की अगर इनकम है, एनुअल इनकम है तो सरचार्ज लगेगा। उन सभी पर, Income Tax पर और सरचार्ज पर लगता है सेस। तो सेस किसी एक पर्पस के लिए लगाया जाता है, लेट से health and education cess. I think आपको ये सब समझ में आया होगा। तो Income Tax यानी इंडिविजुअल पर लग सकता है Income Tax या Alternate Minimum Tax, कॉर्पोरेशन पर लग सकता है corporate tax या minimum alternate, minimum alternate tax, और कोऑपरेटिव सोसाइटी पे लगता है Corporation Tax या Alternate Minimum Tax AMT, और स्टार्टअप पे, स्टार्टअप एक तरह की कंपनी है तो उस पर Corporation Tax लगेगा या तो मैट लगेगा, वो जाहिर सी बात है जो उस पर लगता है। तो स्टार्टअप भी बेसिकली एक तरह की कंपनी है तो कॉर्पोरेशन में ही है वो। ये आपको पूरा स्ट्रक्चर समझ में आया। अब समझना है कि कैपिटल गेन टैक्स क्या होता है, डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूशन टैक्स क्या होता है, सिक्योरिटी ट्रांजैक्शन टैक्स क्या होता है, कमोडिटी ट्रांजैक्शन टैक्स क्या होता है, टॉबिन टैक्स क्या होता है, बायबैक टैक्स क्या होता है। तो ये सारे जितने Direct Tax आज छूट गए वो अगले लेक्चर में हम कंप्लीट करेंगे, ठीक है, क्योंकि आज के लिए एक दिन के लिए ज़्यादा हो जाएगा। इसको जितना मैंने आपको पढ़ाया उसको ग्रैब करने की कोशिश कीजिए। तो अगले क्लास में हम पूरा पढ़ेंगे कि एक ही, एक ही लाइन में समझ लेंगे, बहुत टाइम नहीं लगेगा इसको समझने के लिए, ये बहुत ईजी चीज़ होगी। फिर उसके आगे का जो कार्यक्रम है वो पूरा करेंगे, ठीक है। I think आपको ये लेक्चर अच्छा लगा होगा। बीच बीच में थोड़ी सी झिलमिलाहट हो गई थी, उसके लिए माफ़ कीजिएगा मुझको, है ना। तो अगर लेक्चर अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लोगों तक शेयर ज़रूर कीजिएगा। अगर उनकी इकॉनमी अच्छी नहीं है, अगर वो मुझसे पढ़ना चाहते हैं, आप उनको एक लेक्चर दिखाइए, शो कीजिए कि आपको समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा। अगर उनको समझ में आ रहा है तो सब्सक्राइब करेंगे, वो भी ऐसे ही पढ़ते रहेंगे और बढ़ते रहेंगे। तो सबकी हेल्प कीजिए, आप पढ़ रहे हैं, खुद भी पढ़ रहे हैं, लोगों तक और पहुंचाइए ताकि उनको ऐसा ना लगे कि यार मैं यहाँ से पढ़ता था और मुझे बिल्कुल समझ में नहीं आया, वो बहुत परेशान रहे। अगर मैं आपको लगता है कि मैं सही से समझा पाऊंगा तो आप उनकी हेल्प कीजिए, वो आपको भी thank you बोलेंगे और साथ में मुझे भी thank you बोलेंगे। तो मैं आप सभी को इस चीज़ के लिए thank you बोलूँगा। तो आज के लिए इतना ही, thank you, नमस्ते, जय हिंद।
Audio Jungle.